आधुनिक भारत के संदर्भ में आज देखेंगे भारत में यूरोपीय व्यापारिक कंपनी किस तरह से आए, यूरोपीय कंपनियों का आगमन को देखेंगे। तो सबसे पहले जो है नए मार्गों की खोज किया गया, तभी जो है भारत में यूरोपीय कंपनी प्रवेश कर पाया। भारत के व्यापारिक संबंध को देखें तो यह जो है प्राचीन काल से पश्चिमी देशों के साथ रहा। जब पंद्रहवीं शताब्दी से पहले यह व्यापार तीन मार्गों से होता था। पहला मार्ग मध्य एशिया की आक्सस नदी के किनारे होते हुए कैस्पियन और लाल सागर तक जाता था। क्या था? मध्य एशिया में आक्सस नदी के किनारे से यह कैस्पियन और लाल सागर तक जाता था। यह जो था वह पहला मार्ग था जो कि कैस्पियन और लाल सागर को ध्यान में रखना है। दूसरा मार्ग जो था वह सीरिया होता हुआ भूमध्य सागर तक जाता था और तीसरा मार्ग हिंद महासागर और लाल महासागर होता हुआ मिस्र तक यह जाता था। तो पहला मार्ग हुआ वह ए के एल मार्ग, यानी कि ए से आक्सस नदी से कैस्पियन और लाल सागर। दूसरा हो गया एस वी मार्ग, यानी कि सीरिया से होता हुआ भूमध्य सागर तक। और तीसरा मार्ग जो है एच एल एच एल मार्ग, एच से हिंद महासागर और एल से लाल महासागर। तो यहाँ पर जो है लाल महासागर जो है पहला मार्ग उसमें भी है और जो तीसरा मार्ग है उसमें भी है। तो लाल महासागर हिंद महासागर के जुड़ा और जो है पहला में लाल महासागर कैस्पियन से जोड़ा, जो कि आक्सस नदी के किनारे होते हुए आया था। तो और दूसरा जो है सीरिया और भूमध्य सागर, याद हो गया होगा आपको। ये जो तीनों व्यापारिक मार्ग था ना, उस तीनों पे पंद्रहवीं शताब्दी तक जो है उस पे तुर्कों का अधिकार था। इसके कारण यूरोपीय देशों का जो है भारत के साथ व्यापार प्रायः नहीं के बराबर होता था और पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने के लिए यूरोप वाले नए मार्गों की खोज में वह लगा रहा कि कैसे नया मार्ग मिल जाए। तुर्कों के कारण जो है यह पूर्व के साथ व्यापार नहीं कर पा रहा था। इस कार्य में जो है सबसे पहले पुर्तगाली ने जो है रास्ता दिखाया, पथ प्रदर्शक का काम किया। और रास्ता कैसे दिखा इसको, चौदह सौ सतासी ईस्वी में पुर्तगाली नाविक था, उसका नाम क्या था? बार्थलम्यू दियाज। बार्थलम्यू दियाज वो था पुर्तगाली नाविक। वह जो है केप ऑफ गुड होप होकर के जो है उत्तर महासांतरीप होकर के जो है वह रास्ता पता लगाया। इसके बाद चौदह सौ अंठावन ईस्वी में 1498 में जो है एक दूसरा पुर्तगाली वह भी नाव लेके आया, उसका नाम था वास्को द गामा। और वह जो है उत्तर मासा अंतरीप होते हुए, क्योंकि उत्तर मासा अंतरीप का जो है पहले ही पता लगाया चुका था, किसने लगाया था? बार्थोलोम्यू दियाज ने। तो यह जो है उत्तर मासा अंतरीप होते हुए भारत के मालाबार तट पर स्थित था कालीकट, वहाँ पर वह पहुँच गया। और जब यह भारत पहुँचा तो इसका जो है इस नए मार्ग का उसने पता लगाया और यह इतिहास में एक बड़ी ही युगांतकारी घटना हुआ। इसी से जो है भारत में बहुत चीज़ परिवर्तन हुआ। अगर शायद भारत की खोज नहीं करता इस रास्ते से तो भारत का इतिहास आज कुछ और होता। भारत और यूरोप के संबंध में एक नया अध्याय इससे ही सूत्रपात हुआ। किससे? जो वास्को द गामा जो भारत की खोज किया था और सबसे पहले कहाँ पहुँचा था? मालाबार तट पर। कहाँ पहुँचा था? कालीकट में। वहाँ पर पहुँचते ही वहाँ का जो राजा था जमोरिन, उसने उसका स्वागत किया। उसे क्या पता था कि ये स्वागत बहुत महँगा पड़ेगा भारत के लिए। आज भी हमारे यहाँ अगर कोई बाहर के लोग आते हैं तो हम उसका भरपूर स्वागत करते हैं। और इतिहास में देखें तो इस प्रकार के स्वागत से जो है भारत को बहुत कुछ भुगतना पड़ा। भारत पहुँचने का जो इसका मुख्य उद्देश्य था वह था व्यापार करना। उस समय जो भारत में जो शासन व्यवस्था था वह किसका था? मुगलों का था। और जब रास्ता का पता लगा तो भारत में मुख्यतः जो यूरोप वाले आए, यूरोपवासी आए, उसमें थे पुर्तगाल, हॉलैंड, फ्रांस, इंग्लैंड के लोग ही आए थे। पहले इन जातियों का प्रयोजन भारत में था कि सिर्फ व्यापार किया जाए और इसके लिए जो है उन्होंने व्यापारिक कंपनियों की स्थापना भी की।
आगे बात करेंगे पुर्तगालियों किस प्रकार से भारत में आए और क्या किए, किस तरह से कंपनी की स्थापना की।